अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। आज CSS के पास्ट पेपर 2020 का पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन का जो पेपर है उसका क्वेश्चन नंबर एट, उसका हम आज पार्ट नंबर ए जो है उसे सॉल्व करेंगे। वैसे अल्हम्दुलिल्लाह क्वेश्चन नंबर टू से लेकर क्वेश्चन नंबर सेवन तक पिछली वीडियोस में उनका सोल्यूशन मिल जाएगा आपको। आज क्वेश्चन नंबर एट का पार्ट ए हम सॉल्व करते हैं। Write comprehensive notes on the following: public business, public business re-engineering. चलें देखते हैं ये पब्लिक बिजनेस री इंजीनियरिंग किसे कहते हैं। इसको हम पब्लिक बिजनेस री इंजीनियरिंग भी कहते हैं और बिजनेस प्रोसेस री इंजीनियरिंग भी कहते हैं। सबसे ज्यादा जो वर्ड यूज होता है इसका बिजनेस प्रोसेस री इंजीनियरिंग, ये आप याद रखें। ये एग्जामिनर अक्सर क्वेश्चन में आपको कंफ्यूज करने की कोशिश करता है, मुख्तलिफ किस्म की टर्म्स यूज करता है ताकि आपको कंफ्यूजन हो, क्योंकि जब तक आपका कॉन्सेप्ट क्लियर नहीं होगा then तब तक आप कंफ्यूज ही रहेंगे। इसलिए वो चेक करता है कि आया कि आपको अंडरस्टैंडिंग है, नॉलेज है इस टॉपिक के बारे में। चलें इसे सॉल्व करते हैं। Business process reengineering is a business management strategy originally pioneering in the early 1990s, focusing on the analysis and design of workforce and business process within an organization. अच्छा, माशाल्लाह आप CSS के एस्पायरेंट हैं, आपको ज़रूरत नहीं इसके मैं इसकी मज़ीद इसको डिफाइन करने के लिए इसको उर्दू में भी इसको ट्रांसलेट करूं। बाकी मैं इसको अपने सादा अल्फाज में लास्ट में आपको मज़ीद समझा दूंगा। अभी आप इसको ऐसे ही अंडरस्टैंड करें। BPR यानी कि business process reengineering aim to help organizations fundamentally rethink how do their work in order to improve custom customer service, cut operational costs and become world class competitors. तो मैंने आपको जैसे कि बताया था कि आपको शॉर्ट वर्ड्स में इसको बताऊंगा ये क्या होता है। पब्लिक बिजनेस री इंजीनियरिंग या public business re sorry business process re engineering, ये एक फॉर एग्जांपल एक बंदे का बिजनेस है तो वो जो उसमें वो देखता है कि इसको रीडिजाइन करना पड़ेगा यार, कि इसमें जो इजाफी अखराजात हैं या ऐसे ऑपरेशंस जो हो रहे हैं जो कि जिनका जिनको ज़रूरत नहीं है उन पर इजाफी टाइम भी वेस्ट हो रहा है और इकोनॉमी भी उस पर ज़ाया हो रही है। उसको एफिशिएंट करने के लिए, उसको वर्ल्ड क्लास के लेवल पर लाने के लिए, कंपटीशन के लिए और कस्टमर की सर्विस को बेहतर करने के लिए उसको उसकी रीडिजाइनिंग की जाती है, यानी कि उसकी इंजीनियरिंग की जाती है। इसे कहते हैं बिजनेस प्रोसेस री इंजीनियरिंग।
ये एक मैंने ये खाका सा बनाया, इसको भी आप देख लें। बिजनेस प्रोसेस री इंजीनियरिंग साइकिल जो है ये देखें यहाँ से स्टार्ट होता है। आइडेंटिफाई प्रोसेसेस, सबसे पहले आपने देखना है कि आपने कौन कौन से प्रोसेस अजाफी हैं और आप उसको कॉस्ट इफेक्टिव किस तरह बनाएंगे या ऑपरेशंस जो इजाफी हैं उनको कैसे कट डाउन करना है, उनको आइडेंटिफाई करना है। Then आपने रिव्यू करना है, अपडेट करना है और एनालिसिस करना है। उसका पहले रिव्यू करना है, then उसको एनालिसिस भी करना है कि ये क्या ऐसा अगर कर देंगे तो उसके क्या क्या नताइज मिलेंगे। Then आपने फाइनल में उसका डिजाइन कर देना है, डिजाइन टू बी, कि वो ऐसे इस तरह डिजाइन होगा। Then last में उसको टेस्ट करेंगे और इम्प्लीमेंट कर देंगे। ये सिंपल सा साइकिल है। और इसके अलावा ये एक फ्रेमवर्क है, उसको मैंने कैपिटल वर्ड्स में लिखा है इंस्पायर। ठीक हो गया। आई से बन गया इनिशिएटिव, एन से निगोशिएट, एस से सिलेक्ट, पी से प्लान, आई से इन्वेस्टिगेट, are से रीडिजाइन और ई से इंश्योर। ये देखें आप इसको इजीली इस तरह डिफाइन। इनिशिएट, सबसे पहले आपने इनिशिएट करना है कि ये काम आपने करना है अपने ऑफिस के लिए, अपने ये जो बिजनेस के लिए। सबसे पहले आपने वो उसको इनिशिएट करना है कि आया कि आपको इसकी जरूरत है कि नहीं। Then उसके उसके ऊपर आपने मैनेजमेंट से, आप जो ऑफिस की मैनेजमेंट है उसके उसके साथ निगोशिएट करना है इस टॉपिक के ऊपर। Then आपने सेलेक्ट करना है कि क्या क्या चीज़ों को आप ऑपरेशंस को कट डाउन करेंगे, कौन कौन से कॉस्ट इफेक्टिव प्लान आप लेकर आएंगे और सर्विस, कस्टमर सर्विस को किस तरह इंप्रूव करेंगे, यानी कि अपने बिजनेस को ऊपर लेकर जाने के लिए आप कौन कौन सी इंप्रूवमेंट्स करेंगे उसको सिलेक्ट करेंगे। Then उसके ऊपर प्लान करेंगे, then उसको इन्वेस्टिगेट करेंगे और रीडिजाइन करेंगे। उसके बाद लास्ट में उसको इंश्योर कर देंगे, यानी कि उसको इम्प्लीमेंट करने के बाद उसको इंश्योर कर देना। ये सिंपल से इसको भी देख लें। BPR यानी कि business process reengineering seeks to help companies radically restructure their organizations by focusing on the ground up design of their business processes. A business process is a set of logically related tasks performed to achieve a defined business outcome. Reengineering emphasizes a holistic approach focused on business objectives and how processes related to them, encouraging full-scale recreation of processes. BPR, Business Process Reengineering, is also known as Business Process Redesign, Business Transformation और Business Process Process Change Management. ठीक है, आपको नेक्स्ट टाइम क्वेश्चन में सिंपल ये वर्ड पूछ सकते हैं, what is BPR.
और what do you know about BPR। या फिर ये भी पूछ सकते हैं बिजनेस प्रोसेस रीडिजाइन, इसको डिफाइन करें, या ये पूछ सकते हैं Business Transformation क्या होती है, या ये वाला लास्ट वाला जो होता है Business Process Change Management, ये आपको कंफ्यूज करने के लिए भी पूछ सकते हैं, इसलिए आपने कंफ्यूज नहीं होना, आपको इसके बारे में इंफॉर्मेशन होनी चाहिए। जैसे कि मैं आपको सिंपल वर्डिंग में बता दिया है कि कंपनी जो अपनी स्ट्रक्चर को रेडिकली चेंज करने के लिए उसमें थोड़ी बहुत तब्दीली लाते हैं उसके डिजाइन में, उसको रीडिजाइन, थोड़ी बहुत तो नहीं कह सकते बिल्कुल, यानी कि बिल्कुल उसको चेंज करने की कोशिश करते हैं जो जो उनके फायदे में हो। ऐसा ढांचा या ऐसा डिजाइन जो पहले कारआमद है उसको नहीं वो छेड़ते, उसमें जो इजाफी चीजें उनको मिलती हैं अगर हों then ही उनको चेंज करना। ये ना हो कि भाई आप देखें कि नहीं ये हमने चेंजिंग लाजमी लानी ही लानी है। आपने सबसे पहले देखना है कि आपको आपके बिजनेस को उससे क्या फायदा मिलेगा, देन आपने देखना है कस्टमर्स को उनके साथ फायदा मिलेगा, यानी कस्टमर्स को भी आपने अपने साथ एंगेज रखना है। ये ना हो कि आपके कस्टमर ही आपसे से मुतनफ़िर हो जाएं, यानी कि वो अगर कस्टमर उससे बोर हो जाएं या उनका टाइम वेस्ट हो और उनको जो रिक्वायरमेंट है, उनका जो काम है वो सही तरीके से ना उनको टास्क पूरा हो, देन भी ये आपका डिज़ाइन इफेक्टिव नहीं होगा हो। इसलिए आप उसको सिर्फ और सिर्फ अजाफी जो टाइम वेस्ट करने वाली जो उसमें प्रोसेस जो होंगे, ठीक हो गए, और उसके अलावा जो ऐसी चीज़ें जिनकी वजह से आपकी इकोनॉमी वेस्ट हो रही है उनको भी आपने साइड आउट कर देना है, ठीक हो गया। इसको कहते हैं पब्लिक बिजनेस री इंजीनियरिंग। काइंडली अगर आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको नेक्स्ट वीडियोस भी मिलती रहे। थैंक यू, अल्लाह हाफिज़।